हेलो एव्रीवन कैसे हैं आप सब आज हम पजब सुबा मोमेंट के बारे में जो है आज के इस वीडियो में डिटेल में डिसकस करेंगे और यह जो मोमेंट जो है वो किसलिए हुआ था और किनके द्वारा यह मतब शुरू किया गया था और किस वज़े से तो इन सभी के बारे में जो है हम आज के इस वीडियो में डिटेल में डिसकस करेंगे जो कि आपके एक्जाम पॉइंट व यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा और जो भी अपका भी टिटिटिव एक्जाम के लिए प्रिपरेशन करें हैं उन सब के लिए भी फायदे मंद होगा तो इस वी वीडियो को जो है एन तक देखने की साथ सार लाइक करना प्लीज मत भूलेगा तो अभी हाल ही में जो है शिरोमानी गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी यह शिरोमानी गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी एस जी पीसी ने चार जुलाए 1955 को जो है पंजाब सुबा 1955 के 4 जुलाइ को जो है पंजाब सुभा अंदूलन मोच्छा के दौरान जो है जो के गोल्डन टंपल जो है अमरिटसन में पंजाब में तो उसके अंदर जो है पुलिस वल द्वारा की गई जो कार्यवाई थी उसी दिन को जो है याद करती हुए इस कार्यक्रम को आयोजित कि जो है और यह किस ने किया है श्रीरोमनी गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटियन के एस जी पीसी ने तो अभी पंजाब सुभा अंदूलन जो है वो क्या है थो ठोड़ा सा उसके बारे में हम जानते है तो अभी आजादी के तुरंत बाद जो है पंजाब में जो है इस अंदोलन का नेत्रित्व किया गया था तो अभी शिरोमनी अकाली दल ने जो है ये जो पंजाब भाश्री राज्य को लेकर एक जो आंदोलन जो हुआ था वहाँ पे एक जो मुमेंट जो हुआ था उसी को जो है अफ्टर इंडिपेंडन्स जल्द ही जो है इसको शुरू किया इसका जो है नारा लगाया गया था और इसके अलावा भी जो है इसका मांग का जो है विरोध करने वाले जो लोग जो थे महा पंजाब इसके समर्थन में नारे लगा रहे थे तो अभी जो लोग की मतलब इसकी जो मांग जो कर रहे थे उनके मतलब उनके पक्षमी जो थे मा मतलब उनके द्वारा नारा लगाया गया था और दूसरी तर्व जो है जो कि मांग का जो विरोज जो कर रहे थे वो लोग जो है महा पंजाब के समर्थर में नारे लगा रहे थे अप्रिल 1955 में जो है सरकार ने दंड प्रक्रिया संगिता यानि Code of Criminal Procedure CRPC की धारा 144 की तहर जो है कानून व्यवस्ता को बनाई रखने के लिए नारो पर प्रतिबन लगा दिया दन पंजाबी सुवे के निर्मान की मांग ने जो है सरतही अलग हरियाना राजय की मांग का आधार निर्मित कर दिया तो उसके बाद क्या हुआ कि पंजाबी जो सुवे जो थे उनके निर्मान की मांग ने खुद ही जो है अभी जो के अलग हरियाना राजय की मांग का आध इसमें कि पंजाबी भाष्टी जो लोग जो है वो लोग इस एरिया में शामिल होंगे मतलब जिस राइजे को निर्मान किया जाएगा पंजाबी भाष्टी राइजे को तो इसमें वो लोग मतलब शामिल होंगे और किसी भी जो स्थाई तरीके से इसके आकार को बढ़ाने के घटाने के जो है तो उसके कारण जो है कोई भी उग्रहिंसक प्रयास ना करना यानि कि इसको जो है मतब बढ़ाने के लिए घटाने के लिए इसके रियाज को तो उसके लिए जो है कोई भी मतब वाइलेन नहीं करना इसका एक और मांग था और उसके अलावा भी पंजाबी भास्री राज्य भारतिय संग्विदान के अधिन होगा तो ये उसकी मांग था तो ये जो पंजाबी भास्टी जो राज्य जो होगा लेंग्विज जो बोली जाएगे बंजाबी तो वो जो एक जो अलगसा जो एक जो राज्य बनेगा वो अभी भारतिय जो संग्विधान है उसके मतलब अंडर होगा अभी पंजाब का जो गठन जो है यानि की formation और पंजाब जो है वो क्या है तो पंजाब पुनर गठन अधिनियाम 1966 और राज्य पुनर गठन आयोकिपूर्फ सिफारिशों के अनुसार जो है उसके पारिद होने के साथ जो है हरियाना जो है साल 1966 में पंजाब से अलग होकर भा है पंजाब से अलग हो गया और भारत का यह सत्तरवा यह एक राज्य बन गया और इसी प्रकार जो है पुर्वी पंजाब का जो पुर्व राज्य अब दो राज्यों हरियाना और पंजाब में विभाजित हो गया था तो अभी किया हुआ कि इस प्रकार इसी तरह से जो है पूर्वी जो पंजाब जो है यानकी इस्ट जो पंजाब जो है और उसका जो इस्ट का जो स्टेट अब दो राज जो में जो है हरियाना और पंजाब में वो मतलब डिवाइड हो गया था और कुछी शेत्र जो है मतलब कुछ जो एरियास जो है केंद्रशासित प्रदेश या स्पाइब ऀसके लीए कि साहां होगे लाकिन उसके लिए राईजिधानी जी चंडिगर को रूप में इसको राज़थाने बना दिया गया औरा सइंविधानी प्रावधान धियों क्या है तो भारतिय संविधान केंद्रे सरकार को मौझूदा राज्यों में से एक नया राज्य बनानी या दो राज्यों का विलाई करने का अधिकार देता है इस प्रक्रिया को जो है राज्यों का पुनरगठन कहा जाता है तो भारतिय यानकी इंडियन जो कंस्टिटूशन जो है वो अभी संट्रल गर्वर्मेन को जो है यह जो की मौझूदा एक जो राज्य जो एक जो स्टेट जो है उनमें से एक नया मतलब इसको डिवाइड करके और एक नया स्टेट बनाने का या फिर दो राज्यों का जो धार्मिक जातिया या प्रशासनिक हो सकता है और अनुछित 3 में जो है कुछ जो प्रक्रिया जो प्रदान करता है वो कुछ इस प्रकार है कि राश्ट्रपति का संदर्व यान कि रेफरेंस राइजय विदान सभा को भेजा जाता है तो राश्ट्रपति के द्वारा जो रेफ राजयों के निर्मान्द पारिद कर्णा होता है और गाले संगसर्द और अनुमोदित किया जाता है तो sama लक्ति हैं तो इसके कुछ लाव और नुकसान भी है कि नई राजयों के निर्मान के फायदें और है नुकसान क्या है लेकिन इसका कुछ लाप के साथ सा नुकसान भी वो क्या है तो वो है कि आतराज्य जो जल, विद्धूद, एवंग सेवा विवाद में विद्धी की संभावना होती है क्षेत्रिय स्वायत्ता के नारे में राष्ट्रवाद की भावना कम होगी छोटी राज्य विद्धिय सहायता के लिए काफी हद तक केंद्रे सरकार पर निर्भर है अलग-अलग राज्य का जो दर्जा जो है वो प्रमुक समुदाय के आधिपत्य के और ले जा सकता है तो ये सब इसके नुकसान है अब भारत में राज्य के दर्जी को लेकर वर्तमान जो मांगे विदर्भ जो कि इसमें पूर्वी महाराष्ट्र के अमरावती और नाकपूर डिविजन शामिल है इस विदर्भ में और दिल्ली में विभिन मौलिक एवंग बुनियादी शक्तियों पर नियंदरन प्राप्त करने के लिए दिल्ली सरकार पूर्ण राज्य की दर्जे की मांग कर रही है उसके बाद आता है हरीद प्रदेश जो कि इसमें पश्ची में उतर प्रदेश के क्रिश्री प्रधान जिले शामिल है और फिर आता है पूर्वान चलतो यह जो है उतर मेध्य भारत का एक भौगलिक शेत्र है जिसमें कि उतर प्रदेश राज्य का पूरिवी हिस्सा शामिल है ठीक है तो आप लोग अगर चाहते तो उस वीडियो का आप लोग देख सकते हैं तो प्लीज इसको देखना मत भूलिएगा और उसके बाद आता है कि सौराष्ट्र तो सौराष्ट्र जो है दक्षिर्ण पश्चिमी गुजरात राज्य में जो है कठियावार प्रायदीप जिसे कि लीज जो हे उसके लिए बहिए और उसके बाद आता है गोर खालान जो के आख लिया तो यह प्रास्तावीत राईजी जिसमें कि गणुर छेलों के वियर्जियों होते हैं तो उन लोगों के लिए निवासित स्थान जैसे की पश्चिम बंगाल के उतरी हिस्से में डार्जि से तो यह सब तो आज के लिए जो है वीडियो में इतना ही है और कल हम फिर मिलते हैं एक ऐसे ही टॉपिक के पूरे एनलाइसिस के वीडियो के साथ तब तक के लिए जो है हमारा जो वीडियो जो है से देखते रहिए कर लाइक शेयर सब्सक्राइब करना प्लीज मत का क्योंकि आपका हमें बहुत ही करता है hard work करन सब्सक्राइब करने के लिए क्योंकि ऐसे जो बनाने के लिए हमें बहुत ही unies करेश्रा व कैसा अशा करती हुं कि हमारी इस परिशर्म को आप रोग सपोर्ट्स रूर करेंगे So, please keep supporting us and keep watching our videos, like, share and subscribe, take care, Jai Hind.